Namaskar Dosto, चैनल पे आपका स्वागत है एक और लेटेस्ट अपडेट और वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपसे बात करने वाले हैं जुलाई 2020 का जो फ्रेश एडमिशन चल रहा था उसकी डेट एक्सटेंड हो गई है एक बार फिर से उसके बारे में। और दोस्तों दूसरी बात जो है आपका जो टर्म एंड एग्ज़ाम फॉर्म चल रहा है दिसंबर 2020 के लिए, जो जिसका एग्ज़ाम आपका नेक्स्ट ईयर फरवरी 2021 में कंडक्ट कराया जाएगा, जो है फरवरी के फर्स्ट वीक से। उसके बारे में अभी भी थोड़ा सा कुछ स्टूडेंट हल्का सा कन्फ्यूजन है उनको, मैं इस वीडियो में उसको क्लियर कर दूंगा। तो आप वीडियो पर बने रहें। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें। इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट और वीडियोज़ आपको हमारे चैनल पर मिलती रहती हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि उनको भी ये सब इन्फॉर्मेशन पता चल सके। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं अभी ODL program on offer extended up to fifteen November, fifteen November तक इसको एक्सटेंड कर दिया है। बट इसमें थोड़ा सा कंडीशन वही है कि आपका जो है सर्टिफिकेट और सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम को क्लोज कर दिया गया है। अगर आप मास्टर बैचलर में ईयरली वाइज जो प्रोग्राम्स हैं उसमें अगर एडमिशन लेना चाहते हैं तो फिफ्टीन नवंबर तक एडमिशन ले सकते हैं। आपका इसमें जो है डिप्लोमा भी है जो ईयरली है उनमें भी ले सकते हैं, पीजी डिप्लोमा जो ईयरली है उसमें भी ले सकते हैं, बट सेमेस्टर वाइज प्रोग्राम और सर्टिफिकेट प्रोग्राम में नहीं ले सकते हैं। फिफ्टीन नवंबर तक फिर से एक्सटेंड कर दिया गया है। और जिनका जिन्होंने एडमिशन ले लिया है अपना जो है लॉगिन आईडी लॉगिन करके चेक करते रहें, क्योंकि उनको डिस्क्रिपेंसी भेजी जाती है और वो चेक नहीं करते हैं तो बाद में वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा, क्योंकि बहुत जल्दी जल्दी फाइनलाइज कर रहे हैं ये एडमिशन को। तो उसमें अपनी डिस्क्रिपेंसी जो भी है उसको क्लियरली देख के उसको क्लियर ज़रूर कर लें, अदरवाइज़ वो रिजेक्ट हो जाएगा फॉर्म आपका। बहरहाल फ़ीस तो रिफ़ंड हो जाएगी, लेकिन आपका जो है सिक्स मंथ और वेस्ट हो जाएगा। तो इस बात का ध्यान ध्यान ज़रूर रखें। तो आगे जो मेन है बात उस पर चलते हैं जो कि एग्ज़ाम को लेके हैं। दोस्तों एग्ज़ाम को लेके कुछ स्टूडेंट अभी भी थोड़ा सा कंफ्यूज हैं, क्योंकि बहुत लोगों का जो है जो है जून 2020 में जो है एक्सपायर हो गया है उनका मैक्सिमम ड्यूरेशन, और बहुत लोगों का दिसंबर 2020 में एक्सपायर हो रहा है। और जो है इसके पहले री एडमिशन का नोटिफिकेशन आया था जिसमें ये कहा गया था कि जो है जिनका ओल्ड एडमिशन है वो जून 21 तक जिनका वैलिड है वो उनका लास्ट चांस रहेगा, कोई री एडमिशन नहीं दिया जाएगा। तो इसको लेके थोड़ा स्टूडेंट पैनिक भी हैं। तो मैं बता दूं हमें जिन्होंने जून 2020 में जिन्होंने सिक्स पॉइंट देख लीजिए, जिन्होंने जून 2020 जिनका लास्ट टर्म था, जो लास्ट ईयर था, उन्होंने एग्ज़ाम मतलब फ़ीस नहीं भरा था या एग्ज़ाम नहीं दे पाए थे किसी कारणवश, तो उनको एक चांस दिया जा रहा है। ठीक है, वो तो देंगे ही देंगे। इसके साथ साथ जो रजिस्टर कर रहे हैं दिसंबर 2020 टर्म एंड के लिए, जिनका दिसंबर में ड्यूरेशन ख़त्म हो रहा है, दोनों लोगों को वन टाइम मेजर काउंट करते हुए उनको एक्सटेंशन दे दिया गया है जून 2021 तक, क्योंकि दिसंबर वाला एग्ज़ाम फरवरी में करा कंडक्ट कराया जा रहा है। तो सबको वन टाइम मेजर काउंट करते हुए जून 2021 तक उनको एक चांस दे दिया गया है। तो आप अपनी अभी एग्ज़ाम फॉर्म पे आएंगे और यहाँ पे अपना फ़ीस भरने की भरेंगे तो आप ही आप फ़ीस भर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें, ठीक है। तो इस बात का आप ध्यान रखें, अभी इसमें बिल्कुल भी कंफ्यूज ना हो, अपना एग्ज़ाम फॉर्म चेक करें, उसमें आपको फॉर्म भरने का चांस मिलेगा, आप भर सकते हैं फॉर्म बिना विदाउट री एडमिशन के, ठीक है। तो इस बात का आप ध्यान रखें। और सात सातवां पॉइंट में भी वही आ, सेम है कि बस आपने एग्ज़ाम फॉर्म अगर पहले भरा है और एग्ज़ाम दिया है या फिर किसी एग्ज़ाम में न, किसी कारणवश नहीं दे पाए हैं तो आपको विदाउट फ़ी आपको चांस दिया जाएगा, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर जिन्होंने एक भी फॉर्म नहीं भरा है उनको चांस दिया जाएगा, लेकिन उनको फ़ीस भरना पड़ेगा। वन फिफ्टी रुपीज़ पर सब्जेक्ट फ़ीस है, उसको आप भर सकते हैं दिसंबर एग्ज़ाम के लिए, और वो एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा अगले साल फरवरी फर्स्ट वीक से। तो ये सारी बातें हैं। और जिन्होंने फ़ीस ऑलरेडी भरा हुआ है तो उसको भरने की ज़रूरत नहीं है, वो उनको वैसे ही उनका हॉल टिकट जनरेट कर दिया जाएगा, उनको दोबारा फ़ीस भरने की कोई ज़रूरत नहीं है। और एक बात ध्यान रखिएगा, अभी चांस है आप लोगों का अपना एग्ज़ाम सेंटर चेंज करने का, तो विदाउट एनी प्रॉब्लम आपका अभी आपका एग्ज़ाम सेंटर चेंज हो जाएगा, जो नाइन पॉइंट में लिखा हुआ है। तो अभी अगर आप एग्ज़ाम अपना एग्ज़ाम सेंटर चेंज करना चाहते हैं, ठीक है, तो आपका कोई फ़ीस तो लगेगा नहीं, बस आप वहाँ पे जो भी जब फर्स्ट टाइम आप एंटर करेंगे, जहाँ पे एग्ज़ाम देना चाहते हैं वहाँ पे अपना रीजनल सेंटर चूज करके वहाँ के रीजनल सेंटर के अंडर आप अपना एग्ज़ाम फॉर्म भर सकते हैं। विदाउट एनी फ़ी आपका हो जाएगा चेंज, कुछ करना नहीं है, बस एग्ज़ाम फॉर्म फिर से फिल करना होगा, उसमें फ़ीस नहीं लग रही है, बस एग्ज़ाम सेंटर आप अपना अपने हिसाब से चूज कर लीजिए। ये बातें हैं। और जो एक सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट बात है मैं इसमें बताना चाहूँगा, जो इसे process of exam form submission में है, जो थर्ड नंबर पॉइंट पे है, उसमें क्या है, कई सारे स्टूडेंट ने तो एग्ज़ाम फ़ीस भरा था और कई सारे स्टूडेंट अभी एग्ज़ाम फ़ीस भरेंगे। फ्रेश वालों के लिए नहीं बात हो रही, जिन्होंने ऑलरेडी फ़ीस भरा हुआ था, सितंबर में एग्ज़ाम दिया है और फिर कुछ लोगों ने एग्ज़ाम नहीं दिया है और अपना सब्जेक्ट ऐड करना चाहते, तो वो ध्यान से सुनेंगे, क्योंकि इसमें ये लिखा गया है कि अगर आप एक बार फॉर्म भरते हैं तो वो इसी सेंटर पे अवेलेबिलिटी दिखाती है, जिस सेंटर पे आप भर देंगे तो बल्क में भरते हैं, एक साथ पाँच या छः सब्जेक्ट भर देते हैं आप, वहाँ पे वो एग्ज़ाम सेंटर मिल जाता है आपको। अगर फिर आप उसमें और सब्जेक्ट ऐड करेंगे, जैसे ऐड करके अभी कुछ लोग जो पहले से भरे हैं उसकी फ़ीस तो नहीं लगेगी, जो नया सब्जेक्ट आप ऐड करोगे एग्ज़ाम सेंटर चूज़ करने के लिए उसमें फ़ीस भरनी पड़ेगी आपको, जितने भी सब्जेक्ट ऐड करोगे। बट उसमें उसमें क्या होगा एक चीज़ कि आपका जो है एग्ज़ाम सेंटर जो है चेंज होने के चांसेस हो जाएंगे, जैसा कि इसमें लिखा है, क्योंकि हो सकता है जो आप एग्ज़ाम सेंटर लिए हों उस पर वो सब्जेक्ट की अवेलेबिलिटी ना हो एग्ज़ाम सेंटर पे एग्ज़ाम कंडक्ट कराने की, तो इसकी वजह से आपका जो है एग्ज़ाम सेंटर बदल सकता है। तो इस बात का आप ध्यान रखें, उन्होंने बात मेंशन कर दिया है, काफ़ी सारे स्टूडेंट ध्यान नहीं देते हैं।
फॉर्म तो उसमें उनको प्रॉब्लम हो जाती है, उनका एग्ज़ाम सेंटर हो सकता चेंज हो जाता है, तो फिर बाद में उनको प्रॉब्लम होती है कि हमने तो एग्ज़ाम सेंटर दूसरा चेंज किया था, हमें दूसरा मिल गया। तो इस बात का आप ध्यान रखेंगे ऐड करते वक्त, अदरवाइज वही सेम रहने दें या फिर ऐड करेंगे तो आप ये मान चलिए हो सकता है आपका एग्ज़ाम सेंटर चेंज हो जाए। तो ये सारी बातें हैं दोस्तों। और को, कोई अगर आपके सवाल हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ लीजिए इससे रिलेटेड, और मैं जवाब ज़रूर दूंगा। बस यही था इस वीडियो में दोस्तों बताना आप लोगों को। एग्ज़ाम से जो है एग्ज़ाम की डेट एक्सटेंड ही हो गई, पिछली वीडियो में बताया था फिफ्टीन दिसंबर तक हो चुक हो चुकी है विदाउट लेट फीस, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एग्ज़ाम फॉर्म, असाइनमेंट सब कुछ, सबकी डेट फिफ्टीन दिसंबर हो गई है। आप आराम से अपना करिए। कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में लिख।